Hello everyone, welcome to my YouTube channel MechEngg Talks. तो फ्रेंड यहाँ पे डिप्लोमा और आईटीआई वाले बच्चों के लिए एक न्यू रिक्रूटमेंट निकाली गई एजुकेशन डिपार्टमेंट की तरफ से। यहाँ पे फ्रेंड जो वैकेंसी निकाली गई यहाँ पे सभी ब्रांचेज एलिजिबल की गई हैं, तो इनका ऑफिशियल नोटिफिकेशन आउट हो चुका है और ऑनलाइन फॉर्म फिलिंग भी आउट हो चुका है। जो आपके इसमें यहाँ पे इस वैकेंसी में फ्रेशर्स भी एलिजिबल होने वाले हैं, ये आपकी गवर्नमेंट जॉब होने वाली है फ्रेंड। तो प्लीज़ वीडियो को ध्यान से एंड तक देखिएगा, जिससे कि आपसे कोई भी इंपॉर्टेंट अपडेट मिस ना होने पाए, कोई भी इंपॉर्टेंट पॉइंट मिस ना होने पाए। और वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, ऐसी रेगुलर अपडेट्स पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, बेल आइकन प्रेस करके रखिए, जिससे कि आपसे कोई भी इंपॉर्टेंट वीडियो का नोटिफिकेशन मिस ना होने पाए। फ्रेंड बहुत ही अच्छी रिक्रूटमेंट निकाली गई है आप सभी लोगों के लिए। तो हम चलते हैं इनके ऑफिशियल नोटिफिकेशन की तरफ, सभी कुछ देखते हैं कि आप आखिर यहाँ पे एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्या रखा गया है, नंबर ऑफ सीट्स कितनी रखी गई हैं, ऑनलाइन फॉर्म फिलिंग का लास्ट डेट क्या रखा गया, सिलेक्शन प्रोसेस कैसे आपको फॉर्म अप्लाई करना है, सभी कुछ हम इस वीडियो में डिटेल में देखेंगे। तो आप इस वीडियो की स्पीड को 1.5x कर लीजिए, जिससे कि यहाँ पे आपका टाइम भी सेव हो जाएगा। तो फ्रेंड्स हम चलते हैं इनके ऑफिशियल नोटिफिकेशन की तरफ। तो फ्रेंड्स हम यहाँ इनके ऑफिशियल नोटिफिकेशन की तरफ आ चुके हैं। सबसे पहले मैं यहाँ पे आपको जो ब्रांचेज एलिजिबल की गई हैं, जो जो डिपार्टमेंट एलिजिबल किए गए, पहले मैं आपको एक्सप्लेन कर दूं। तो पहली वैकेंसी की बात करें यहाँ पे, तो आपको टेक्नीशियन की वैकेंसी निकाली गई। आप यहाँ पे देख सकते हैं जो टेक्नीशियन की वैकेंसी निकाली गई कौन कौन से डिपार्टमेंट में निकाली गई। आर्किटेक्ट में chemical engineering, chemistry, civil engineering, computer applications, computer science, computer support, energy and environment, electrical engineering, electronics and communication engineering, instrumentation, control engineering, mechanical engineering, metallurgical and materials engineering, production engineering. तो यहाँ पे लगभग सभी डिपार्टमेंट्स में सभी ब्रांचेस के लिए वैकेंसीज निकाली गई हैं। हम बात करते हैं कौन कौन से ब्रांचेस एलिजिबल हैं। तो अगर आपने डिप्लोमा किया हुआ इन सभी ब्रांचेस से तीन साल का, आर्किटेक्ट में, केमिकल इंजीनियरिंग में, सिविल इंजीनियरिंग में, कंप्यूटर साइंस में, कंप्यूटर इंजीनियरिंग में, कंप्यूटर एप्लीकेशन में, IT में, इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में, इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग में, इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में, इंस्ट्रूमेंटेशन एंड कंट्रोल में, इलेक्ट्रॉनिक्स कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग में, electronics and communication engineering, industrial engineering, mechanical, electronic, production, automobile. और यहाँ पे अगर आपने इन सभी ब्रांचेस से डिप्लोमा किया हुआ, आप बिल्कुल यहाँ पे इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। या फ्रेंड्स अगर आपने सीनियर सेकेंडरी टेन प्लस टू किया हुआ है फिजिक्स से, केमिस्ट्री से, आप बिल्कुल फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। या अगर आपने हाई स्कूल के बाद दो साल का आईटीआई किया हुआ है, इन सभी ब्रांचेस से आप बिल्कुल फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। या फ्रेंड्स अगर आपने हाई स्कूल इंटर के बाद या आपने हाई स्कूल के बाद अगर आपने आईटीआई किया हुआ है, सभी ब्रांचेस को यहाँ फ्रेंड्स एलिजिबल किया गया टेक्नीशियन के रिक्रूटमेंट के लिए। ठीक है, अगर हम बात करें यहाँ पे फ्रेंड सीनियर टेक्नीशियन के रिक्रूटमेंट के लिए, तो यहाँ पे आपकी एक नेक्स्ट रिक्रूटमेंट निकाली गई सीनियर टेक्नीशियन की। फ्रेंड यहाँ पे भी लगभग सभी ब्रांचेस को एलिजिबल किया गया। अगर आपने तीन साल का डिप्लोमा किया हुआ है मैकेनिकल से, इलेक्ट्रिकल से, इलेक्ट्रॉनिक्स से, कंप्यूटर से, केमिस्ट्री से, कंप्यूटर साइंस से, IT से, सभी ब्रांचेस को फ्रेंड यहाँ पे एलिजिबल किया गया है।
अगर आपने टेन प्लस टू के बाद आईटीआई किया हुआ है या टेंथ के बाद आईटीआई किया हुआ है और आपके साठ परसेंट मिनिमम मार्क्स हैं, आप बिल्कुल फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। तो मैंने आपको यहाँ पे एजुकेशनल क्वालिफिकेशन एक्सप्लेन कर दिया। आप चलते हैं फिर इनके स्टार्टिंग पेज पे जो इनका ऑफिशियल नोटिफिकेशन कहाँ का निकाला गया मैं आपको वो दिखाता हूँ। तो फ्रेंड ये आपका जो है नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी की तरफ से आपकी एनआईटी की तरफ से वैकेंसी निकल के आ रही है, जहाँ पे इसका एडवर्टीजमेंट नंबर आपको देखने को मिल जाएगा और आपको ये रिक्रूटमेंट एक फरवरी को निकाली गई है। फ्रेंड मैं इन सभी का लिंक अपने इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स दे दूंगा और अपने टेलीग्राम ग्रुप पे भी शेयर कर दूंगा, वहां से आप डायरेक्टली इस लिंक को जाके क्लिक करके आप अपना डायरेक्ट फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। टेलीग्राम ग्रुप पे अभी तक आप लोग नहीं जुड़े हैं तो वहाँ पे आप जुड़ जाइए, वहाँ पे आपको सभी ऑथेंटिकेट अपडेट टाइमली मिलती रहती है। आपको कोई पर्सनल प्रॉब्लम होती है, कुछ आपका पर्सनल डाउट है, आप मुझको इंस्टा पे एफबी पे मैसेज कर सकते हैं, उन सभी का लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। ठीक है, चलते हैं फ्रेंड इनका ऑफिशियल नोटिफिकेशन की तरफ आगे चलते हैं। तो यहाँ नंबर ऑफ वैकेंसीज की फ्रेंड अगर बात करें तो यहाँ पर टेक्नीशियन टोटल टेन वैकेंसीज निकाली गई है और सीनियर टेक्नीशियन टोटल यहाँ पे आपको पाँच वैकेंसीज निकाली गई है। ठीक है, ये फ्रेंड्स आपकी जो है ग्रुप सी की वैकेंसी होने वाली है। यहाँ पे देखिए ये आपकी ग्रुप सी की टेक्निकल पोस्ट में ये आपकी नॉन टीचिंग की वैकेंसी होने वाली है। ठीक है फ्रेंड, ये इनका ऑफिशियल वेबसाइट है, आपको ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक मैं अपने इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स दे दूंगा। ये आपका last date form fill up करने का लास्ट डेट एक मार्च रखा गया है। फ्रेंड ध्यान रखिएगा, आपको फॉर्म फिलअप करने के बाद इनके दिए हुए एड्रेस पे आपको हार्ड कॉपी भी सेंड करनी है, तो इसको इस बात का आप ध्यान रखिएगा। ठीक है, हम इंपॉर्टेंट डेट्स की बात करें फ्रेंड यहाँ पे, तो आपको एडवर्टीजमेंट डेट यहाँ पे आपका एक फरवरी का था, आपका ऑनलाइन एप्लीकेशन स्टार्ट हो गया था एक फरवरी को और यहाँ पे आपका last date form fill up करने का एक मार्च रखा गया है। और फ्रेंड्स आपको आठ मार्च तक यहाँ पे आपको हार्ड कॉपी सेंड कर देना है। ठीक है, तो मतलब ऑनलाइन फॉर्म फिलअप करने के बाद आपको यहाँ पे हार्ड कॉपी भी सेंड करना पड़ेगा। ठीक है, कुछ ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की बात करें फ्रेंड यहाँ पे, तो यहाँ पे अगर हम देखें तो एज लिमिट क्या रखा गया है फ्रेंड यहाँ पे, तो आपका एज लिमिट जो है गवर्नमेंट के हिसाब से आपको यहाँ पे एज में रिलैक्सेशन में देखने को मिल जाएगा। बाकी आपकी एज लिमिट जो कट ऑफ है वो आपका एज एक मार्च का आपका कट ऑफ डेट लिया जाएगा। बाकी जो गवर्नमेंट का एज रिलैक्सेशन होता है एस सी एस टी वाले बच्चों के लिए, ओबीसी वाले बच्चों के लिए, पीडब्ल्यूडी वाले बच्चों के लिए, सभी कुछ आपको यहाँ पे एज रिलैक्सेशन भी देखने को मिल जाएगा। ठीक है, हम बात करते हैं फ्रेंड एग्जामिनेशन फीस की, तो जो आपके यहाँ पे एग्जामिनेशन फीस रखी गई है फ्रेंड यहाँ पे वन थाउजेंड रुपीज़ रखी गई है यूआर वाले बच्चों के लिए, ईडब्ल्यूएस वाले बच्चों के लिए और ओबीसी वाले बच्चों के लिए, और यहाँ पे फाइव हंड्रेड रुपीज़ रखा गया है एससी एसटी वाले बच्चों के लिए, और पीडब्ल्यूडी और वुमेंस के लिए यहाँ पे कोई भी फीस नहीं रखी गई है। ठीक है, अगर हम कुछ अदर इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की फ्रेंड्स यहाँ बात करें तो आप स्क्रॉल डाउन करके नीचे आएंगे तो यहाँ पे आपको फॉर्म सिलेक्शन का प्रोसेस क्या होने वाला है सभी कुछ यहाँ पे इन्होंने एक्सप्लेन किया हुआ है। यहाँ पे देखिए जो आपका सिलेक्शन का प्रोसेस होने वाला है, पहले जब आप अपना ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप करेंगे तो वहाँ पे बच्चों को रजिस्ट्रेट करने के लिए पहले वहाँ पे आपका शॉर्टलिस्ट किया जाएगा फॉर्म को। ठीक है, आपका फॉर्म शॉर्टलिस्ट हो जाएगा, उसके बाद यहाँ पे आपको आपके ईमेल आईडी के जो आप ईमेल आईडी देंगे उसी पे यहाँ पे आपको कम्युनिकेशन दिया जाएगा कि आपका डेट और एग्जाम का वेन्यू कब और कहाँ पे होने वाला है। ठीक है, सभी कुछ आपको यहाँ पे मेल के द्वारा कम्युनिकेट किया जाएगा। ठीक है, हम बात करते हैं फ्रेंड कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको यहाँ पे इंक्लोज करने हैं। तो फ्रेंड जो आपको फॉर्म फिलअप करना है उसका प्रिंट आउट निकालना है, आपको ये सभी डॉक्यूमेंट्स को आपको यहाँ पे फोटो कॉपी करा के उसको सेल्फ अटेस्ट करके सभी डॉक्यूमेंट्स को वहाँ पे आपको सेंड करना पड़ेगा, ठीक है। मैं इस ये फ्रेंड मैं इस पीडीएफ को अपने जो है टेलीग्राम के ऊपर शेयर कर दूँ, वहाँ से आप इस पीडीएफ को डाउनलोड कर लीजिएगा और एक बार अपनी तरफ से पढ़ लीजिएगा, जिससे कि आपका कोई भी डाउट आपको ना रहे, ठीक है। हम बात करते हैं फ्रेंड अदर इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की, तो आपको फॉर्म अप्लाई कैसे करना है फ्रेंड, तो ये इनका डायरेक्ट लिंक दिया हुआ है, आपको मैं डायरेक्ट अप्लाई करने का लिंक इसी वीडियो में दे दूंगा। तो यहाँ पे आप जैसे इस लिंक पर क्लिक करेंगे वहाँ पे आपको लॉगिन करना होगा। लॉगिन करने के बाद वहाँ पे आप अपना फॉर्म फिलअप कर लीजिएगा और आठ मार्च के पहले आपको friend hard copy print out करके इनके दिए हुए एड्रेस पर भेजना है। क्या क्या चीज़ इंपॉर्टेंट है जो आपको हार्ड कॉपी में रखना है, टेंथ का सर्टिफिकेट, ट्वेल्थ का सर्टिफिकेट, आईटीआई डिप्लोमा का सर्टिफिकेट, अगर आपकी कास्ट एप्लीकेबल है तो उसका सर्टिफिकेट और पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो, चार पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो आपको वहाँ पे सेंड करना होगा और स्कैंड कॉपी ऑफ सिग्नेचर, मतलब एक वाइट पेज ले लीजिएगा और वहाँ पे अपना सिग्नेचर कर दीजिएगा, ठीक है, वो आपको वाइट पेज भी सेंड करना होगा। तो ये सब मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया। मैंने ऑलरेडी आपको एजुकेशनल क्वालिफिकेशन एक्सप्लेन कर दिया था। आप अगर नीचे आते हैं फ्रेंड यहाँ पे तो देखिए यहाँ पे आपको एज लिमिट देखने को मिलेगा, जो आपकी टेक्नीशियन की पोस्ट है यहाँ पे आपको सत्ताईस साल यहाँ पे एज लिमिट रखी गई है। और जो आपका यहाँ पे ग्रेड पे होने वाला है आपका दो हज़ार रुपीज़ यहाँ पे आपका ग्रेड पे होने वाला है, ठीक है। हम बात करेंगे सीनियर टेक्नीशियन की फ्रेंड यहाँ पे, तो आप नीचे आएंगे स्क्रॉल डाउन करके तो देखिए आपको यहाँ पे सीनियर टेक्नीशियन की वैकेंसी देखने को मिलेगी, जो आपकी ग्रुप सी की पोस्ट होगी। आपकी दोनों पोस्ट ग्रुप सी की पोस्ट रहने वाली है। यहाँ पे जो आपका ग्रेड पे रहने वाला है वो आपका चौबीस सौ रुपीज़ ग्रेड पे रहने वाला है। और जो यहाँ पे एज लिमिट रखी गई वो आपकी मैक्सिमम थर्टी थ्री ईयर्स यहाँ पे आपकी एज लिमिट रखी गई है। यहाँ पे भी फ्रेंड डिप्लोमा वाले बच्चे यहाँ पे दोनों वैकेंसी में एलिजिबल किए गए हैं, चाहे वो टेक्नीशियन की पोस्ट हो चाहे वो सीनियर टेक्नीशियन की पोस्ट हो। तो इस बात का ध्यान रखिएगा फ्रेंड। तो यहाँ मैंने आपको सब कुछ इस वीडियो में एक्सप्लेन कर दिया। आई होप आपके सारे डाउट्स यहाँ पे क्लियर हो गए होंगे। फिर भी आपको कोई डाउट रह जाता है मुझसे वीडियो के कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। आई होप फ्रेंड इस वीडियो से आपको हेल्प मिली होगी। अगर वीडियो अच्छा लगा हो, आपके लिए वीडियो यूजफुल साबित हुआ हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा। जितने फ्रेंड्स आपके दोस्त हैं उन तक मैं वीडियो शेयर भी करिए, फेसबुक पे, व्हाट्सएप पे, सभी पे फ्रेंड ये वीडियो शेयर करिए, जिससे कि सबकी हेल्प हो जाएगी और मेरी भी हेल्प हो जाएगी। तो फ्रेंड्स आज की वीडियो में बस इतना ही। हम मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care.